सुप्रभातम। कक्षा नवम, विषय हिंदी, पाठ्य पुस्तक क्षितिज, पाठ वाक, कवित्री ललद्यद, भाग छ। इसके पहले हम सभी वाक दो के बारे में विस्तार से अध्ययन किए थे। आज हम वाक तीन के बारे में अध्ययन करेंगे। वाक तीन इस प्रकार हैं। आई सीधी राह से गई न सीधी राह, सुषुम सेतु पर खड़ी थी बीत गया दिन आह। जेब टटोली कौड़ी न पाई, माझी को दूं क्या उतराई। इस वाक में आए कठिन शब्द के अर्थ इस प्रकार हैं। राह का अर्थ होता है रास्ता या मार्ग। सुषुम, सुषुम्ना नाम की नारी। माझी का अर्थ हुआ नाविक। प्रस्तुत वाक्य में कवित्री ने मानव को संदेश दिया है कि उसे छल कपट स्वार्थपूर्ण व्यवहार छोड़कर सदकर्म करना चाहिए। कवित्री कहती है कि ईश्वर प्राप्ति के लिए वह इस संसार में सीधे रास्ते आई थी, किंतु यहाँ आकर सांसारिक उलझनों एवं मोह माया में फंसकर अपना मार्ग भूल गई। आजीवन सुषुम्ना नाड़ी के सहारे कुंडलिनी जागरण में लगी रही। जीवन के अंतिम समय में कुछ भी हासिल न हुआ। उसे चिंता हो रही है कि भवसागर पार उतारने वाले प्रभु रूपी नाविक को उतराई के रूप में क्या देगी, अर्थात वह जीवन में कुछ प्राप्त नहीं कर सकी।
इसके पश्चात इस वाक्य के संदर्भ में हम विस्तृत व्याख्या करेंगे। इस वाक्य में हठ योग की साधना का उल्लेख है। योग के अनुसार शरीर में तीन प्रकार की नाड़ियाँ हैं, ईरा, पिंगला और सुषुम्ना। साधक के योग से नियंत्रण करता है इन नाड़ियों पर। ईश्वर प्राप्ति के लिए बहुत सारे साधक हठ योग जैसी कठिन साधना करते हैं, परंतु उसे लक्ष्य प्राप्ति नहीं होती है। आई सीधी राह से का मतलब इस संसार में समान रूप से प्राणी जन्म लेता है। गई न सीधी राह का मतलब है अच्छे कर्म करने के बजाय छल कपट पूर्ण कार्य करना तथा प्रभु प्राप्ति के लिए हठ योग का रास्ता अपनाना। मनुष्य आजीवन छल कपट, लोभ, मोह, प्रपंच, स्वार्थ आदि में लिप्त हो सत्यकर्म भूल जाता है। जीवन के अंत में कुछ भी हाथ नहीं लगता है, तब उसे पछताने के सिवाय कुछ हाथ नहीं लगता है। ईश्वर प्राप्ति के लिए प्रेम और भक्ति के सहारे ईश्वर तक पहुंचा जा सकता है, केवल ज्ञान या योग से नहीं। साधक ईरा, सुषुम्ना, पिंगला नारियों के चक्कर में रह जाता है और मृत्यु निकट आ जाती है। सुषुम्न सेतु में अनुप्रास और रूपक अलंकार है। अतः कवित्री के अनुसार मनुष्य को इस भवसागर से पार उतरने के लिए अच्छे कर्म करना चाहिए। व्यर्थ में हठ योग को अपनाकर अपना समय बेकार नहीं गंवाना चाहिए।
लेकिन बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो जीवन के अंतिम समय में हठ योग को अपनाते हैं। उन्हें ऐसा लगता है कि शायद इसे अपनाकर वे ईश्वर से तादात्म्य स्थापित कर पाएंगे, परंतु ऐसा होता नहीं है। इससे वाक के अध्ययनोपरांत आपको गृह कार्य दिए जा रहे हैं। गृह कार्य इस प्रकार हैं। पहला प्रश्न है, वाख में मनुष्य के लिए क्या संदेश है? दूसरा प्रश्न है, यहाँ माझी किसे कहा गया है? तीसरा प्रश्न है, सुषुम सेतु पर खड़ी थी में प्रयुक्त अलंकार का नाम लिखें। आशा है आप इन प्रश्नों के उत्तर संक्षिप्त में एक शब्द या एक वाक्य में लिखेंगे। जय हिंद।